हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है न सिर्फ cbse बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको किसी भी तरह की कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको कहाँ मिलेगी? उसकी लिंक आपको मिलेगी नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इसी जानकारी के साथ चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की क्लास। तो हम पढ़ रहे थे अपने विज्ञान का पाठ दो, और हमारा पाठ दो है वो है क्या? प्राणियों में पोषण। और प्राणियों में पोषण किस तरह से होता है, कौन-कौन से जो चरण होते हैं वो फॉलो होते हैं, ये सारी चीज़ें हम देख चुके थे। हमने मानव में पाचन देखा था, हमने घास खाने वाले जंतुओं में पाचन देख लिया था, और यहाँ तक कि हमने एक कोशिकीय जीव जैसे कि अमीबा में भी भोजन का पाचन किस प्रकार होता है ये सभी चीज़ें देख ली थी। आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम करने वाले हैं अपने पाठ दो का NCERT solution. मतलब कि हमारी जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें जो अभ्यास प्रश्न दिए हुए हैं उन सभी अभ्यास प्रश्न के उत्तर हम यहाँ देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए जल्दी से करते हैं हम अपनी क्लास को शुरू। तो सबसे पहले प्रश्न की अगर बात करें तो हमारी बुक में जो दिया हुआ है वो दिया है उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मतलब कि पहला प्रश्न क्या है आपका? खाली स्थान भरिए। तो पहला है मानव पोषण के मुख्य चरण डैश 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 एवं डैश हैं। मतलब कि यहाँ पांच चीजें आने वाली हैं और वो कौन-कौन से मुख्य चरण हैं हमको बताना है। और इन मुख्य चरण को हमने लगभग जितनी भी हमारी क्लासेस हुई हैं, जितने भी चैप्टर के एक्सप्लेनेशन हुए हैं, उनमें डेली डेली रिवाइज किया हुआ है, तो आपको तो बहुत अच्छे से याद हो गए होंगे कि ये मुख्य पांच चरण कौन से हैं। तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है पहला अंतर्ग्रहण, दूसरा पाचन, फिर अवशोषण, उसके बाद स्वांगीकरण और फिर निष्कासन। ये पांच क्या हैं? ये पांच मुख्य चरण हैं मानव में पोषण के। ठीक है, आगे देखिए, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? तो हमने कुछ ग्रंथियां भी पढ़ी थी कि हमारे शरीर में कुछ क्या होती है, महत्वपूर्ण ग्रंथियां होती हैं जिससे हमें क्या मिलता है, जिससे हमें पाचक रस मिलता है। लेकिन अगर हम उन सभी ग्रंथियों में सबसे बड़ी ग्रंथि की बात करें तो वो कौन सी होगी? तो वो होती है यकृत। क्या होती है? यकृत जो है वो हमारे शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। ठीक है, आगे देख लें। आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं डैश का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करते हैं। तो जो हमारा आमाशय है, हमने जाना था कि वहां पर क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्त्रवण होता है, जिसकी वजह से भोजन के साथ जो भी जीवाणु आए होते हैं वो क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इसके साथ ही एक और किस चीज का वहां पर स्राव होता है जो भोजन पर क्या करते हैं, क्रिया करते हैं। तो जल्दी से बता दीजिए उसका आंसर क्या होगा, पाचक रस। इसके अलावा भी कई तरह के पाचक रस जो कि हमें कहाँ से मिलते हैं, पाचक ग्रंथियों से मिलते हैं, और वो सभी पाचक रस का क्या होता है, आमाशय में स्राव होता है, और उससे क्या होता है, भोजन में भोजन पर क्रिया की जाती है, मतलब कि भोजन को जटिल पदार्थ से सरल पदार्थों में तोड़ा जाता है। ठीक है, आगे देखें, क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान अनेक प्रवर्ध होते हैं जो डैश कहलाते हैं। तो अब आपको ये बताना है कि क्षुद्रांत की जो आंतरिक भित्ति होती है, जिसका चित्र बनाकर भी मैंने समझाया था, और जिसपे क्या उंगली नुमा उभरे हुए कुछ संरचना होती है, तो उसका नाम क्या होता है, जल्दी से बता दीजिए। उसका नाम क्या होता है? उसका नाम होता है दीर्घ रोम, या फिर हम क्या बोलते हैं उसको, रसांकुर। क्या बोलते हैं? रसांकुर या फिर दीर्घ रोम। आगे देख लें, नेक्स्ट है अमीबा अपने भोजन का पाचन किसके द्वारा करता है? अमीबा अपने भोजन का पाचन खाद्य धानी में करता है। ठीक है, हमने देखा था कि अमीबा में किस प्रकार से पाचन होता है। अमीबा किस प्रकार अपने क्या करता है, कुछ ऐसे कृत्रिम पांव बनाता है जिसको क्या कहते हैं, पादाभ कहते हैं, और उसके साथ ही उसमें क्या होती है, खाद्य धानी होती है। वो अपने भोजन के ऊपर जाके इन खाद्य धानियों को छोड़ देता है, जिससे क्या होता है, उसमें भोजन जो है वो फंस जाता है, और इस प्रकार से जो अमीबा है वो अपने भोजन का पाचन उन्हीं खाद्य धानियों में करता है। ठीक है, आगे देखें, प्रश्न नंबर दो है, सत्य एवं असत्य कथनों को चिन्हित कीजिए। अब हमें यहाँ बताना है कि जितने भी कथन दिए हुए हैं इनमें से कौन-कौन से सत्य हैं और कौन-कौन से असत्य हैं। ठीक है, तो पहला है मंड का पाचन आमाशय से प्रारंभ होता है। बच्चों हमने देखा था कि मंड जो है ये क्या होता है, ये एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है। ठीक है, अब अगर मैं मंड की बात करूं, मंड के पाचन की बात करूं, तो ये कहां से शुरू होता है? पहली बात तो आप ये बता दीजिए कि हमारे शरीर में पाचन कहां से शुरू हो जाता है।
तो हमारे शरीर में पाचन की जो प्रक्रिया है वो हमारे मुख से शुरू हो जाती है और मुख में ही मंड का पाचन शुरू हो जाता है। और यहाँ पे क्या दिया है, मंड का पाचन आमाशय से प्रारंभ होता है। तो ये क्या हो जाएगा, ये पूरी तरह से असत्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये असत्य हो जाएगा, क्योंकि मंड का पाचन कहाँ से शुरू हो जाता है, मंड का पाचन हमारे मुख से शुरू हो जाता है। ठीक है, अगर मैं बात करूं जीभ, यानी कि लाला, जीभ जो है वो लाला ग्रंथि को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है। लाला ग्रंथियां जो होती हैं ये क्या करती हैं, लार देती हैं। और जो हमारे मुंह में लार होता है और जीभ होता है, ये दोनों मिलके क्या करती हैं, भोजन को मिला देती हैं, है ना, साथ में मिलाने में सहायता करती हैं। तो क्या ये कथन सत्य है? तो हाँ बेटा, ये कैसा है, ये सत्य है। जीभ और लार ग्रंथियां जो होती हैं वो भोजन को साथ में मिलाने, उनको तोड़ने और फिर उनको उसको निगलने में मदद करती हैं। ठीक है, तीसरा देखिए, पित्ताशय में पित्तरस अस्थायी रूप से भंडारित होता है। पित्ताशय क्या होता है? जो हमारी सबसे बड़ी ग्रंथि है, सबसे बड़ी पाचक ग्रंथि है, जिसका नाम क्या है, यकृत। तो यकृत के नीचे ही एक थैलीनुमा संरचना होती है जिसको क्या कहते हैं, पित्ताशय कहते हैं। यकृत में पित्त रस जो है वो बनता है और उस पित्ताशय में क्या हो जाता है, जमा हो जाता है। और फिर उसके बाद वो कहाँ जाता है, वो जाता है आमाशय में, भोजन के पाचन में मदद करता है। तो पित्ताशय में अगर मैं पित्त रस की बात करूं तो क्या ये स्थायी रूप से भंडारित रहता है? अरे भाई, स्थायी रूप से भंडारित क्यों रहेगा? उसको कहाँ जाना है, उसको तो आमाशय में जाना है, भोजन का क्या करना है, पाचन करने। तो वो अस्थायी रूप से ही रहता है, स्थायी रूप से नहीं रहता है। क्या? अस्थायी रूप से भंडारित रहता है। तो ये वाला हमारा कथन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सत्य। आगे देखिए, रूमिनेंट निगली हुई घास को अपने मुख में वापस लाकर धीरे धीरे चबाते हैं। अब रूमिनेंट किसे कहा जा रहा है? तो रूमिनेंट उनको कहा जा रहा है जो क्या करते हैं, जो जुगाली करते हैं, जो क्या घास खाते हैं। ठीक है, तो रूमिनेंट जो होते हैं, ऐसे जीव जो घास खाते हैं, वो क्या करते हैं, जो निगली हुई उनकी घास है उसको वो वापस से अपने मुंह में लाते हैं और फिर चबाते हुए क्या करते हैं, जुगाली करते हैं। क्या ये बात सही है? तो ये क्या हो जाएगी, ये बात सत्य है, वो ऐसा करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे सत्य और असत्य हो गए। आगे चलें प्रश्न नंबर तीन पे। प्रश्न नंबर तीन है हमारा, निम्न में से सही विकल्प पर ऐसा टिक का सही का चिन्ह लगाइए। ठीक है, तो यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, हमको सही कथन, सही आंसर पर क्या करना है, जो भी सही विकल्प है उस पर टिक लगाना है। <clears throat> वसा का पूर्ण रूप से पाचन जिस अंग में होता है वह है। यहाँ पे ये पूछ रहे हैं कि वसा, ठीक है, हमारे भोजन में क्या होता है, वसा भी होता है। वसा का पूरी तरह से पाचन इन चार में से किस अंग में होता है, ये पूछ रहे हैं। और जब हम मानव में पाचन पढ़ रहे थे तो हमने हर अंग में देखा था कि किस अंग में किस भाग का, किस पोषण का, किस पोषक तत्व का क्या होता है, पाचन होता है और वो किस में परिवर्तित हो जाते हैं, हमने ये भी देखा था। तो जल्दी से बता दीजिए कि वसा का जो पूर्ण रूप में पाचन है वो किस अंग में होगा। तो किस में होता है, वो होता है क्षुद्रांत में। ठीक है, वसा की बात करें तो वो वसा का पूर्ण पाचन, पूर्ण पाचन लिखा है, देखिए आंशिक पाचन की बात नहीं हो रही, पूर्ण पाचन की अगर बात हो तो वो कहाँ होता है, क्षुद्रांत में होता है। आगे चलें, दूसरा है जल का अवशोषण मुख्यतः जिस अंग द्वारा होता है वह है। अब जल का जो अवशोषण होता है, हमने ये भी देखा था कि किस अंग में देखिए किसका होता है, तो जल का कहाँ होता है, हमने इसका भी देख, इसको भी हमने पाठ में पढ़ा था। तो ये जो जल है इसका अवशोषण कहाँ होगा, इन चार में से चार अंग दिए हुए हैं, बताना है आपको सही कौन सा है, आमाशय, ग्रसिका, क्षुद्रांत या फिर बृहदांत। तो उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा हमारा बृहदांत्र, क्योंकि बृहदांत्र में जल एवं किनका, जो कुछ खनिज लवण होते हैं उनका पाचन होता है। ठीक है, तो जल का अवशोषण कहाँ हो जाएगा, जल का अवशोषण हो जाएगा बृहदांत्र में। आगे चलें, अब आगे आ गया हमारे पास कॉलम ए में दिए गए कथनों का मिलान कॉलम बी में दिए गए कथनों से कीजिए। मतलब कि क्या करना है, हमको जोड़ी मिलानी है। कॉलम ए में कुछ खाद्य घटक दिए हुए हैं, कॉलम बी में पाचन के उत्पाद दिए हुए हैं। ठीक है, तो देखिए खाद्य घटक क्या है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा। ठीक है, इनके पाचन से उत्पाद क्या बनते हैं, जब इनका पाचन होता है तो वो किसमें परिवर्तित होते हैं वो पूछा है। यहाँ पे दिया है वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल, शर्करा, अमीनो अम्ल। अब इनको हमको क्या करना है, सही तरीके से इनको मिलाना है। तो चलिए मिला देते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट्स जो होता है, जो खाद्य घटक कार्बोहाइड्रेट है, ये पाचन के बाद क्या उत्पन्न करता है या किसमें परिवर्तित हो जाता है, ये परिवर्तित हो जाता है शर्करा में। इसके बाद अगर प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन किसमें परिवर्तित हो जाता है, प्रोटीन परिवर्तित हो जाता है अमीनो अम्ल में, और वसा जो होता है वो वसा अम्ल या फिर ग्लिसरॉल में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, तो ये खाद्य घटक हैं और ये उनके उत्पाद हैं। ठीक, आगे चलिए प्रश्न नंबर पांच। प्रश्न नंबर पांच कहता है कि दीर्घ रोम क्या है। हमने पढ़ा था दीर्घ रोम कहाँ पाए जाते हैं और ये क्या है, ये कहाँ पाए जाते हैं और इनके कार्य क्या हैं। तो इस एक प्रश्न के अंदर तीन प्रश्न दिखाई देते हैं। कौन कौन से, कि पहले तो दीर्घ रोम है क्या, दूसरा ये पाया कहाँ जाता है, और तीसरा कि इसके कार्य क्या होते हैं। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं।
इसका उत्तर क्या हो जाएगा? दीर्घ रोम जो है ये क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं। अब अगर हम दीर्घ रोम की बात करें तो ये क्या करता है, ये जो क्षुद्रांत होती है हमारी, अच्छा क्षुद्रांत क्या है? क्षुद्रांत हमने पढ़ा था हमारी छोटी आंत होती है, ठीक है, <coughs> जो लगभग कितनी बड़ी होती है, कितनी लंबी होती है, जो दो फीट बीस फीट की होती है, ठीक है, तो जो लगभग बीस फीट की होती है। तो ये जो छोटी आंत है इसके अंदर क्या होता है, इसकी आंतरिक भित्ति जो है उस पे उंगली के समान कुछ उभरी हुई सी संरचनाएं होती हैं, जो कि मैंने आपको बता के भी दिखाई थी। ऐसे उंगली जैसी कुछ संरचनाएं होती हैं उभरी हुई, ठीक है। इनको रसांकुर भी कहते हैं, तो इसी को दीर्घ रोम भी कहते हैं और इन्हीं को रसांकुर भी कहते हैं। अब ये जो हैं ये कहाँ पाई जाती हैं हमने बता दिया। अब दीर्घ रोम जो है वो कार्य क्या करती हैं, तो दीर्घ रोम पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु तल क्षेत्र बढ़ा देती हैं। अब ये उसकी सतह, उसका तल क्षेत्र क्या करती हैं, बड़ा कर देती हैं, बढ़ा देती हैं, ताकि वहां पर भोजन का अवशोषण क्या हो, अच्छे से हो सके, ठीक है। दीर्घ रोम जो है, दीर्घ रोम की सतह से पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है तथा वह रुधिर वाहिकाओं में चला जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि क्षुद्रांत में क्या होता है, भोजन के जितने भी जो जो भी पचने के बाद बनता है उन सबका क्या होता है, उनका अवशोषण होता है, जितने भी पोषक तत्व होते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, स्वांगीकरण की प्रक्रिया होती है। यहाँ पे वो सारी चीजें किसमें मिल जाती हैं, खून में मिल जाती हैं। किसके द्वारा, रुधिर वाहिकाओं के द्वारा। तो उसमें मदद कौन करता है, मदद करते हैं यही दीर्घ रोम, इन्हीं के बारे में हम जान रहे हैं। तो इनके कार्य क्या हो जाएंगे, इनके कार्य यही हो जाएंगे कि दीर्घ रोम जो है वो पचे हुए भोजन का अवशोषण के लिए तल क्षेत्र बढ़ा देता है। दूसरा क्या करता है, ये जो दीर्घ रोम है इसकी सतह से क्या होगा, पचा हुआ भोजन जो है उसका अवशोषण हो जाता है और रुधिर वाहिकाओं के द्वारा वो किसमें चला जाता है, वो रक्त में मिल जाता है, और रक्त क्या करता है, उसे शरीर के हर भाग में भेजता है, ठीक है। आगे देखें, प्रश्न नंबर छह है, पित्त कहाँ निर्मित होता है, ये भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है। तो अब ये पूछ रहे हैं कि जो पित्त है ये निर्मित कहाँ होता है, बनता किस जगह पे है पित्त, ठीक है। ये हमने पाठ में पढ़ा था बहुत अच्छे से। और फिर ये ये भी पूछ रहे हैं कि ये भोजन के किस घटक का, कौन सा ऐसा घटक है, वसा है, मंड है कि प्रोटीन है, कौन सा ऐसा घटक है जिसके पाचन में क्या करता है, जिसके पाचन में सहायता करता है। तो उत्तर देख लेते हैं हम। तो पित्त रस का स्राव कहाँ होता है, यकृत में होता है, जो कि मानव शरीर की क्या है, सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है। तो यकृत करता है, जिसे पित्ताशय नामक थैली में क्या कर लिया जाता है, संग्रहित किया कर लिया जाता है। पित्त जो है वो किसके पाचन में मदद मदद करता है? तो पित्त जो है वो वसा के पाचन में मदद करता है, ठीक है। वसा को पचाने के लिए किसकी, किस पाचक रस की जरूरत पड़ती है? पित्त रस की जरूरत पड़ती है, ठीक है। आगे चलें, प्रश्न नंबर सात है, उस कार्बोहाइड्रेट का नाम लिखिए जिनका पाचन रूमिनेंट द्वारा किया जाता है परंतु मानव द्वारा नहीं, और इसका कारण भी बताइए। देखिए रूमिनेंट मतलब कि घास खाने वाले जंतु, ठीक है, ये नाम याद रखना। तो ये ये पूछ रहे हैं कि कार्बोहाइड्रेट का नाम बताओ, वो वाले कार्बोहाइड्रेट का नाम बताना है जिसे रूमिनेंट लेते हैं और वो किस तरह से लेते हैं, मानव क्यों नहीं लेते हैं उसको, और इसका कारण भी हमको बताना है। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। अब होता क्या है, सेल्यूलोज जो है, जो कि क्या है, एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। अगर हम बात करें सेल्यूलोज की तो ये एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है और ये जो है सेल्यूलोज के पाचन के लिए अधिक समय की आवश्यकता होती है। रूमिनेंट की आहार नाल मनुष्यों की आहार नाल से बड़ी होती है, इसलिए सेल्यूलोज रूमिनेंट द्वारा पचाया जा सकता है लेकिन मनुष्यों के द्वारा नहीं पचाया जा सकता। तो होता क्या है कि जो रूमिनेंट होते हैं वो क्या खाते हैं, वो खाते हैं घास, और घास में क्या होता है, घास में सेल्यूलोज बहुत अधिक होता है, ठीक है। सेल्यूलोज वैसे क्या है, एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट ही है। जैसे हम क्या लेते हैं, हम मंड लेते हैं, हम शर्करा लेते हैं, तो हम एक तरह के कार्बोहाइड्रेट को ले रहे हैं इस तरीके से। तो जो जानवर होते हैं, जो घास खाने वाले हैं, वो क्या खाते हैं, घास खाते हैं, और घास में होता है सेल्यूलोज। तो ये जो जंतु हैं, घास खाने वाले जंतु हैं, उनकी अगर तुलना करें हमारी आहार नाल से, तो हमारी आहार नाल थोड़ी सी छोटी होती है, उनकी आहार नाल जो होती है वो हमसे बड़ी होती है, जिसकी वजह से देखो सेल्यूलोज को पचाने के लिए बेटा इतनी आसानी से हम नहीं पचा सकते उसको, है ना। हम अगर खाएंगे तो हम क्या कर पाएंगे, हम उसे पचा ही नहीं पाएंगे। इसी वजह, क्यों? क्योंकि हमारी जो आहार नाल है वो छोटी होती है, लेकिन जंतुओं में जो उनकी आहार नाल है वो कैसी होगी, बड़ी होगी, तो वो क्या कर पाएंगे, उसको और अधिक तरीके से पाचन कर पाएंगे। आपने पढ़ा था कि घास खाने वाले जंतु जो हैं उनका आमाशय चार भागों में बटा रहता है, ठीक है।
उनका प्रथम आमाशय होता है जिसे हम रूमेंट कहते हैं, फिर उनका दूसरा तीसरा आमाशय भी होता है, फिर एक अंधनाल भी होती है, ठीक है। तो उनके ये जो इतना बड़ा जो आमाशय के चार भाग हैं, उन चारों भाग में क्या होगा, सेलुलोज का पाचन होता है। ऊपर से हमने ये भी जाना था कि जो घास खाने वाले जंतु हैं वो क्या करते हैं, जुगाली करते हैं। ये पहले तो खा अपने जो भी घास खाई उसको क्या करते हैं, निगल के रूमेंट में रख लेते हैं। रूमेंट में उसमें उसका क्या होता है, उसका आंशिक पाचन हो जाता है। फिर उसके बाद वापस ये अपने मुंह में लाके क्या करते हैं, खाली समय में उसको चबा चबा के और बारीक पीसते हैं और ज़्यादा उसका पाचन करते हैं। फिर ये आमाशय में भेजा जाता है, फिर वहाँ पे भी इसका पाचन होता है। तो इस तरीके से सेल्यूलोज को पचाने के लिए बहुत ज़्यादा क्या करना पड़ता है, उसका पाचन बहुत बढ़ जाता है। हमारी आहार नाल कैसी होती है, छोटी होती है, हम उसे पचा ही नहीं पाएंगे। इसी वजह से तो ये क्या हो गया, ये ये एक कारण हो गया कि हम उस कार्बोहाइड्रेट को क्यों नहीं खा पाते, क्यों नहीं पचा पाते, ठीक है। आगे चलें, चलिए प्रश्न नंबर आठ देखते हैं। प्रश्न नंबर आठ है कि क्या कारण है कि हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत प्राप्त होती है। आपने देखा होगा जब हमको बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है, हम वीक रहते हैं, तो हमको क्या होता है, ग्लूकोज दे दिया जाता है, है ना, और उससे हमें तुरंत ऊर्जा आ जाती है। तो ऐसा क्या कारण है कि ये जो ग्लूकोज है ये हमें तुरंत ऊर्जा दे देता है? तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत प्राप्त होती है क्योंकि कोशिकाओं में ग्लूकोज ऑक्सीजन की मदद से कार्बन डाइऑक्साइड और पानी में आसानी से टूट जाता है और ऊर्जा निकल जाती है। तो क्या होता है, ग्लूकोज जो होता है वो क्या करता है, हमको तुरंत ऊर्जा कैसे देता है कि वो जो है हमारी कोशिकाओं में जाता है और ऑक्सीजन की मदद से क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी में फटाफट से टूट जाता है। तो उसका जो बनने वाला पदार्थ है, जो ऊर्जा है, वो हमको कैसे मिल जाती है, तुरंत मिल जाती है, है ना, क्योंकि ये काम कैसे हो जाता है, बहुत जल्दी हो जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाती है, पानी हमारे शरीर में चला जाता है, जो ऊर्जा है वो हमें फटाफट से तुरंत मिल जाती है, ठीक है। आगे चलें, प्रश्न नंबर नौ है, आहार नाल के कौन से भाग द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित होती हैं। यहाँ पे कुछ क्रियाएं दी हुई हैं और ये ये पूछ रहे हैं कि ये सारी क्रियाएं जो हैं आहार नाल में जो भी भाग आते हैं उनमें से किसकी मदद से हो रही है, ठीक है। पहला देखते हैं, पचे भोजन का अवशोषण। अगर हम बात करें कि जो हमारा पचा हुआ भोजन है वो आहार नाल के कौन से भाग से उसका अवशोषण होता है, यहाँ पे हमें उसका नाम लिखना है। दूसरा है भोजन को चबाना। तो भोजन को चबाना जो है वो कौन सा कौन सी एक भाग के द्वारा होता है, तो ये भी हम बता सकते हैं। जीवाणु को नष्ट करना ये कौन से भाग में होता है, आहार नाल के कौन से भाग में होगा। फिर उसके बाद है भोजन का संपूर्ण पाचन। अगर हम बात करें कि भोजन, देखिए पचता तो वो मुख से ही शुरू हो जाता है, लेकिन अगर हम बात करें कि उसका संपूर्ण पाचन किस जगह पे होता है, किस भाग में होता है, तो यहाँ पे हमें वो लिखना है।
उसके बाद प्रश्न, उसके बाद पांचवा है कि मल का निर्माण, तो मल का निर्माण कौन से भाग में होता है हमको ये बताना है। तो यहाँ पे हमें आहार नाल के सारे भागों को भरना है। चलिए देखते हैं। तो पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? भोजन का जब भोजन पच जाता है तो उसका अवशोषण कहाँ होगा? उसका अवशोषण क्षुद्रांत में होता है। उसके बाद अगर हम भोजन को चबाना कहें तो ये मुख गुहिका में होता है, है ना। हमारे मुख में क्या होते हैं? हमारे मुख में दांत होते हैं और दांत क्या करते हैं? भोजन को चबाने का कार्य करते हैं। तो ये कहाँ होगा? मुख गुहिका या मुख में। जीवाणु नष्ट करना, तो जीवाणु नष्ट करना कहाँ होता है? आमाशय में। आमाशय में क्या आता है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल इसका स्रवण होता रहता है और जो क्या करता है, जो भोजन के साथ जीवाणु गए होते हैं उनको क्या कर देता है? नष्ट कर देता है। तो ये कार्य कहाँ पे होगा? आमाशय में। अगर हम भोजन के संपूर्ण पाचन की बात करें तो ये कहाँ होगा? क्षुद्रांत में, मतलब कि छोटी आंत में। हमने जाना था कि भोजन का जो है संपूर्ण पाचन की अगर हम बात करें तो कहाँ हो जाता है? वो क्षुद्रांत में हो जाता है। इसके आगे देखेंगे कि मल का निर्माण कहाँ होगा, तो फिर उसके बाद जो बिना पचा हुआ भोजन होता है वो कहाँ चला जाता है? बृहदांत्र में चला जाता है, मतलब कि बड़ी आंत में चला जाता है। तो वहां से जो बचे खुचे जो भी चीजें रहती हैं उनका पाचन हो जाता है और जितने भी अपशिष्ट पदार्थ होते हैं जैसे कि मल, तो उसका निर्माण कहाँ पे होगा? हमारी बड़ी आंत में। ठीक है, तो ये वाला प्रश्न भी यहाँ पर हो जाता है। आगे देखें प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस है, मानव एवं अमीबा के पोषण में कोई एक समानता एवं एक अंतर लिखिए। अब हमको ये बताना है कि मानव जो है और अमीबा जो है दोनों में ही पोषण का, का क्या होता है? पाचन होता है। लेकिन हमको एक समानता बतानी है कि दोनों में जो पोषण, दोनों का जो पोषण होता है, जो दोनों में जो पाचन होता है, उनमें क्या समानता है और कोई एक हमको क्या बताना है, दोनों में अंतर भी बताना है। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। अगर हम समानता की बात करें तो समानता में क्या होता है? भोजन के पाचन तथा उससे प्राप्त ऊर्जा की बुनियादी प्रक्रिया अमीबा के साथ साथ इंसानों में भी समान है। अब अगर हम पाचन की बात कर लें <coughs> और उससे प्राप्त ऊर्जा की बात कर लें तो क्या होती है? अमीबा और मानव दोनों में ही एक है, दोनों ही भोजन को ग्रहण करते हैं, अंतर्ग्रहण करते हैं और उसका पाचन करते हैं, ठीक है, उससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं और फिर बाकी आगे की प्रक्रियाएं करते हैं। तो दोनों में ये चीजें तो क्या हो गई? समान हो गई। अमीबा में भोजन में पाचन रस स्रावित होते हैं जो भोजन पर कार्य करते हैं और इसे सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं। धीरे धीरे पचा हुआ भोजन अवशोषित होता है। और इसी तरह अगर हम बात करें मानव में, तो मानव में भी विभिन्न पाचक रस मुंह, पेट, पेट, आंत आदि भोजन में मिलकर काम करते हैं और इसे सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं। तो अगर हम अमीबा में देखें तो अमीबा में भी क्या होता है, भोजन पर कुछ पाचक रस क्या करते हैं, काम करते हैं और जो भी जटिल पदार्थ है उनको वो क्या करते हैं, सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं। तो मतलब इस तरीके से पाचन होता है। इसी तरह मानव में भी हमने बात की थी कि हम जो भी भोजन करते हैं वो आमाशय में जाता है। आमाशय में कुछ पाचक रस आते हैं, ठीक है। पहले तो हमारे मुंह में कुछ पाचक रस, जो लार ग्रंथियां होती हैं वो लार को क्या करती हैं, स्रावित करती हैं, कुछ ऐसे पाचक रस छोड़ती है जिससे क्या होता है, हमारा भोजन जो है आधा तो यहाँ से पाचन उसका शुरू हो जाता है और फिर वो हमारे ग्रसनी के द्वारा हमारे आमाशय में जाता है। आमाशय में भी कुछ पाचक रस मिलते हैं और वहाँ पर भी जो जटिल पदार्थ होते हैं वो किस में टूट जाते हैं, सरल पदार्थ में टूट जाते हैं, जैसा कि अमीबा में होता है। और फिर उसके बाद वो कहाँ जाता है, छोटी आंत में जाता है, मतलब कि क्षुद्रांत में जाता है, वहाँ भी उसका पाचन होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो अमीबा के अमीबा में पाचन की प्रक्रिया बोले या मानव में पाचन की प्रक्रिया बोले, इनमें कुछ समानताएं हमको देखने को मिल जाती है। आगे देखें, अंतर की बात कर लेते हैं कि दोनों में अंतर क्या होता है दोनों के पोषण में। तो अमीबा में पाचन की प्रक्रिया सरल है, है ना, बहुत सरल सी है कि उसने लिया, उसके बाद वो खाद्यधानी से फंस जाता है, उसमें कुछ पाचक रस मिलते हैं और बस पाचन हो जाता है। बहुत बहुत ही सरल है, ऐसा कोई बहुत बड़ी सी उसके पास आहार नाल नहीं होती है। जबकि अगर हम मनुष्य में बात करें तो ये एक जटिल प्रक्रिया है, इतना आसान नहीं होता है जिस तरीके से अमीबा में हो जाता है। अंतर्ग्रहण और उत्सर्जन की प्रक्रिया भी काफी भिन्न होती है। अब हम अगर अपने में अंतर्ग्रहण की बात करें तो हम दांतों के द्वारा, हम मुंह से क्या करते हैं, खाते हैं, चबाते हैं, फिर उसके बाद हम उसको क्या करते हैं, उसको ग्रसनी के द्वारा आमाशय में भेजते हैं। तो अंतर्ग्रहण की प्रक्रिया हमारी अलग है, है ना। लेकिन अगर हम अमीबा में बात करें तो वो क्या करता है, वो जब अपना भोजन देखता है, अपने उसका भोजन क्या होता है, सूक्ष्म जीव होता है। जब वो अपना भोजन देखता है तो वो क्या करता है, अपने कृत्रिम पांव बनाता है, उसकी तरफ बढ़ता है, फिर वो खाद्य धानी छोड़ता है, उसमें उन्हें फंसाता है। तो वो कुछ अलग प्रक्रिया है, इस तरीके से नहीं है। हम ऐसा नहीं करते कि हमने अपना पेट खोला और उसके अंदर हमने खाना डाल दिया, हम ऐसा थोड़ी ना करते हैं। हम तो मुंह से डालते हैं, चबाते हैं, फिर निगलते हैं। तो अंतर्ग्रहण की जो प्रक्रिया है वो दोनों में ही बहुत भिन्न होती है, ठीक है। और उत्सर्जन की भी बात करें तो दोनों में ही उत्सर्जन की प्रक्रिया भी क्या, क्या होगी, भिन्न ही होती है।
अमीबा अपने भोजन को पादाभ के माध्यम से पकड़ता है। अवशोषण के पश्चात बिना पचा हुआ भोजन खाद्य धानी द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो यही तो बोला, अमीबा क्या करता है, अपने पादाभ के द्वारा अपने भोजन को अंतर्ग्रहण करता है। और क्या करता है, जब अवशोषण हो जाता है तो जो भी अपशिष्ट पदार्थ होता है उसे खाद्य धानी के द्वारा बाहर निकाल देता है। जबकि अगर हम मनुष्यों में बात करें तो भोजन जो है, जो कि जटिल पदार्थ होता है, वो मुंह के द्वारा अंदर ले जाया जाता है, ठीक है, और पाचन और अवशोषण की एक जटिल प्रक्रिया से गुजरता है। तो ऐसा थोड़ी ना होता कि आसानी से सब कुछ हो गया, हमने तुरंत खाया तुरंत निकल गया, नहीं, समय लगता है, धीरे धीरे सारी चीजें होती हैं। उसके बाद क्या होगा, पाचन होगा, फिर अवशोषण होगा, फिर स्वांगीकरण होगा, तब जाकर निष्कासन होगा। तो ये एक जटिल प्रक्रिया होती है, ठीक है, ऐसा नहीं कि बहुत सरल प्रक्रिया है, फटाफट से सब कुछ हो गया। अंत में जो बचा हुआ पदार्थ होता है वो मल के रूप में निष्कासित कर दिया जाता है, ठीक है। इस तरीके से जैसे अमीबा ने किया, इस तरीके से बिल्कुल नहीं होता है। तो ये तो हो गए, इसमें अंतर की बात हो गई। तो हमने समानता भी देख ली कि क्या होती है और अंतर भी देख लिया कि क्या होता है, ठीक है। आगे चलें, प्रश्न नंबर 11 है, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी के उचित कथन से कीजिए। कॉलम ए में कुछ चीजें दी हुई हैं और कॉलम बी में कुछ चीजें दी गई हैं। हमको इन दोनों का क्या करना है, हमको इन दोनों का मिलान करना है। पहला है लाला ग्रंथि, फिर है आमाशय, फिर यकृत, फिर मलाशय, क्षुद्रांत, बृहदांत। अब बताना है कि इनके कार्य क्या हैं। तो देखिए यहाँ पे है पित्तरस का स्त्रवण, बिना पचे भोजन का भंडारण, लाला रस स्रावित करना, अम्ल का निर्मोचन, पाचन का पूरा होना, जल का अवशोषण और मल त्याग। यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा में देखने को मिल रहा है और ये जो एक्स्ट्रा में देखने को मिल रहा है ये क्या है, ये एक्स्ट्रा ही है। क्यों है, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए है। तो इससे बिल्कुल डरना नहीं है, क्योंकि हम तो अपना ही उत्तर लिखेंगे, हम वही लिखेंगे जो हमको पता है। अगर बच जाता है तो बच जाए, क्योंकि वो तो हमें कंफ्यूज करने के लिए दिया है। हम तो अपने छह के आंसर सामने लिख देंगे। तो चलिए इसके आंसर देख लेते हैं। अब अगर हम लाला ग्रंथि की बात करें, जो कि लार ग्रंथियां होती हैं, ये क्या करती हैं, ये लाला रस स्रावित करती हैं, ठीक है। आमाशय का कार्य क्या है, आमाशय अम्ल का निर्मोचन करता है। वहीं अगर हम यकृत की बात करें तो ये पित्त रस का स्त्रवण करता है। मलाशय की बात करें तो ये मल का त्याग करता है। और क्षुद्रांत की बात करें तो ये पाचन का पूरा होना जो होता है वो कहाँ होता है, वो क्षुद्रांत में होता है। वहीं अगर हम बृहदांत की बात करें तो जल का अवशोषण जो है वो किस जगह पे होता है, वो बृहदांत में होता है। बिना पचे भोजन का भंडारण, ये जो ऑप्शन है ये इनमें से किसी से भी मिलता जुलता नहीं है, तो इसको हम साइड में कर देंगे, ये हमारे किसी काम का नहीं है, ठीक है। आगे चलें, प्रश्न नंबर बारह, चित्र में दिए हुए पाचन तंत्र के आरेख को नामांकित कीजिए। यहाँ पर आपको मानव पाचन तंत्र का चित्र दिया हुआ है और हमको इसको आरेखित करना है, मतलब कि इनके सभी भागों को बताना है, उनका नाम लिखना है। तो चलिए देख लेते हैं। ये है हमारा मानव में पाचन तंत्र, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि इसके ऊपर क्या होती है, तो इसके ऊपर तो ग्रसनी हो जाती है, मुख गुहिका आ जाती है, पर उन्होंने हमें वहां से दिया ही नहीं, उन्होंने तो हमें यहाँ से दिया है। तो अगर हम इस भाग की बात करें तो ये भाग क्या है? हमने पढ़ा था कि जे की तरह दिखने वाली जो संरचना होती है ये किसकी होती है? ये होती है आमाशय की। तो हमारे यहाँ पर क्या हो जाएगा? आमाशय हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पे इन्होंने यकृत नहीं बना के दिया, ठीक है, आपको यकृत नहीं बना के दिया तो हम यकृत को लिखेंगे भी नहीं, लेकिन ये क्या है? ये है हमारा पित्ताशय। यकृत के नीचे एक थैली होती है, थैली नुमा संरचना होती है, जिसमें क्या होता है? पित्त रस जो है <coughs> वो संग्रहित हो जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम पित्ताशय कहते हैं। यहाँ पे नीचे जो दिख रहा है ये क्या है? ये है हमारी एक और पाचक ग्रंथि जिसका नाम क्या है? अग्नाशय, ठीक है। यहाँ पे अगर हम इसकी बात करें तो ये जो कुंडलित संरचना है ये क्या कहलाती है? ये हो गई हमारी क्षुद्रांत, या फिर हम क्या कह सकते हैं, छोटी आंत। उसके बाद ये जो संरचना दिख रही है, ये पिंक कलर की, ये बड़ी सी चौड़ी सी, ये क्या होती है? ये होती है हमारी बृहदांत्र, मतलब बड़ी आंत, ठीक है। और उसके बाद इस जगह को हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे गुदा, और ऊपर वाले को हम नाम दे देते हैं मलाशय, ठीक है। अब अगर मेरी राइटिंग किसी को ना समझ में आ रही हो तो भी तरीका है, वैसे मैंने ये सारे आपको बता दिए हैं और यहाँ पर इनके नाम लिख के दे दिए हैं। अब मैं क्लियर कर देती हूँ और यहाँ पे आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा, क्योंकि कुछ बच्चों को हो सकता हो मेरी राइटिंग नहीं समझ में आ रही हो, ठीक है। तो ये हो गया आमाशय, ठीक। ये नीचे वाला भाग हो गया अग्नाशय, जहाँ पे अग्नाशयिक रस बनता है, ठीक है। यहाँ पे क्या आ गया? पित्ताशय। यहाँ पे बात कर लें क्षुद्रांत, यहाँ पे बृहदांत, ये मलाशय, और नीचे जो भाग है वो क्या है? गुदा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इनके नाम लिख देने हैं, आरेखित कर देना है। आगे चलें, प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह क्या है? क्या हम केवल हरी सब्जियों, घास का भोजन कर जीवन निर्वाह कर सकते हैं? चर्चा कीजिए। तो अब ये कह रहे हैं कि क्या हम लोग सिर्फ हरी सब्जी खाकर, सिर्फ घास खाकर अपना जीवन पूरा चला सकते हैं? कुछ बच्चे तो डर गए होंगे कि अरे ये कैसी बात कर दी, no ice cream, no chocolate, no pizza. तो देखिए यहाँ पे ये सिर्फ बोल रहे हैं कि सिर्फ हरी सब्जी खाइए और उसके अलावा आप क्या खा सकते हैं, घास खा सकते हैं, और इसको भोजन के रूप में लीजिए और अपना जीवन निर्वाह कर करिए। तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, इन्होंने हमसे यही पूछा है। तो इसका उत्तर देख लेते हैं। <clears throat> कच्चे पत्तेदार सब्जियां और घास सेल्यूलोज से समृद्ध है। देखिए कच्चे पत्तेदार जितनी भी सब्जियां हैं उनकी बात करें या फिर घास की बात करें तो इसमें क्या होता है, इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में सेल्यूलोज होता है, जो कि एक प्रकार का क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। मनुष्यों सहित कई जानवर सेल्यूलोज को पचा नहीं सकते। अब क्या होता है, जो हमारे शरीर में जो हमारी आहार नाल है उसमें ऐसे कोई भाग नहीं है जो किसको पचाए, सेल्यूलोज का पाचन कर सकें। और हमारे साथ साथ कुछ ऐसे जंतु भी हैं जिनमें ऐसा ऐसी आहार नाल नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि उनके पास विशेष एंजाइम और कुछ विशेष प्रकार के बैक्टीरिया नहीं होते हैं। अब इसको पचाने के लिए क्या होता है, कुछ विशेष एंजाइम्स लगते हैं, कुछ विशेष पाचक रसों का प्रयोग किया जाता है और साथ में कुछ ऐसे बैक्टीरिया भी होते हैं। जैसे मैंने बताया था ना, हम जब हमारे जो मानव पाचन तंत्र है, हमारे जो मानव की आहार नाल है, उसमें आमाशय में क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक रस छोड़ा जाता है, जिसकी अम्ल छोड़ा जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, उससे जो हमारे शरीर में जो भोजन के द्वारा जो जीवाणु पहुंच जाते हैं उनको क्या कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है, ठीक है। लेकिन वहीं हमारे शरीर में कुछ ऐसे जीवाणु भी होते हैं जो क्या करते हैं, पाचन में मदद करते हैं। ऐसे ही जो घास खाने वाले जंतु होते हैं उनके शरीर में भी कुछ ऐसे जीवाणु होते हैं जो क्या करते हैं, पाचन में सहायता करते हैं। तो हमारे शरीर में वो विशेष प्रकार के जो जीवाणु हैं, बैक्टीरिया हैं, वो नहीं पाए जाते। <coughs> साथ में वो पाचक रस भी नहीं पाए जाते जो क्या होते हैं, जो घास खाने वाले जंतुओं के पास होते हैं, जो सेल्यूलोज को पचा सकते हैं। और इन्हीं की वजह से क्या होता है, सेल्यूलोज का अच्छे से पाचन हो जाता है। इसलिए हम उन सब्जियों को उबालते या फिर पकाते हैं जो सेल्यूलोज को सरल कार्बोहाइड्रेट में तोड़ देते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि हम हरे पत्तेदार सब्जियां, चाहे वो मेथी हो, पालक हो, कोई सी भी हो, जब हम उसे खाते हैं तो हम उसे कच्चा नहीं खाते हैं कि हम बस पत्ते लाए और खाना शुरू कर दिया, ऐसा तो नहीं करते।
हम उसको क्या करते हैं, हमारे घर में या तो उसको उबाल के बनाया जाता है या उबालने के बाद भी फिर पका के बनाया जाता है। मतलब हम उसको इस तरीके से बनाते हैं कि वो जो है वो क्या हो, सेल्यूलोज जो है वो एक जटिल कार्बोहाइड्रेट है, उससे वो किसमें परिवर्तित हो जाता है, सरल कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित हो जाता है। फिर जब हम उसे खाते हैं तो हमारा शरीर उसको आसानी से क्या कर लेता है, पचा लेता है। <coughs> ठीक है, हम केवल सब्जियों को उबले हुए या पके हुए रूप में लेकर खाकर उसको पचा सकते हैं। हम जो हैं वो सब्जियों को, और ये जो पत्तेदार सब्जियां हैं, हरी सब्जियां हैं जिनमें सेल्यूलोज की मात्रा अधिक होती है, उनको अगर हमें पचाना है तो हम या तो उसे उबालें और खूब अच्छे से पकाएं, उसके बाद खाएं, तभी पचा सकते हैं। अगर हम उसे कच्चा खाना शुरू कर देंगे तो हमारा शरीर उसको पचा नहीं पाएगा। ठीक है, लेकिन जो घास खाने वाले जंतु हैं उनकी आहार नाल अलग होती है, उनके पाचक रस अलग होते हैं, इसी वजह से वो पचा लेते हैं। ठीक है, आगे देखें तो प्रश्न नंबर तेरह पे हमारे एनसीईआरटी के सॉल्यूशन हो जाते हैं। हमारे पार्ट दो के जितने भी अभ्यास प्रश्न थे यहाँ पे हमने पूरे कर लिए हैं, कुछ भी नहीं बचा है। अगर यहाँ तक कोई भी डाउट है तो फटाफट से कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। ठीक है, डरने की कोई बात नहीं है, मैं आपके सारे कमेंट्स पढ़ती हूँ बेटा और उन सबके आंसर्स भी करूँगी। ठीक है, और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है तो बीच में आप लाइक ज़रूर कर दिया करिए, क्योंकि लास्ट तक तो हो सकता हो आप भूल जाएं। ठीक, और आगे अब हम क्या करने वाले हैं, आगे अब हम करने वाले हैं अपने पार्ट दो के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, मतलब कि बहुविकल्पी प्रश्न। तो इस पार्ट से बनने वाले जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न हैं उन सबको हम कहाँ देखने वाले हैं, अपनी आगे आने वाली क्लास में। तो आगे आने वाली सभी क्लासेस के लिए आपको करना क्या है, आपको करना बस ये है कि फटाफट से magnet brains hindi medium को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन पे टैप कर देना है। और आगे आने वाली जितनी भी वीडियो है उन्हें देखने के लिए बस जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और ऐप से। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके साथ ही हमारे पास है आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि आपको यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में। और इसके लिए आपको किसी भी तरह की कोई कॉस्ट, कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि सभी टॉप कोर्सेज आपके लिए हैं हंड्रेड परसेंट फ्री। अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी। तो बच्चों, अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।